नमस्कार दोस्तों फिर से एक नई वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों सफलता जो है वो महनत करने वालों पर फिदा हो जाती है यानि कि सफलता की एक खास बात होती है कि वो महनत करने वालों पर फिदा हो जाती है इसलिए आपको महनत करते रहना चाहिए और कभी भी कि इच्छा नहीं करनी चाहिए अगर आप मायनत करते रहेंगे तो फॉल आटोमाटिक आपको मिल जाएगा चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ हमारा जो टॉपिक है MS Word में पेज लियाउट को लेकर मैंने वीडियो बनाई है और इसी टॉपिक पे हम पूरी वीडियो में बात करेंगे उससे पहले कुछ बेसिक चीज़े MS Word की जान लेते हैं दोस्तो MS Word में में क्या है हमें आगी चल के जब हम काम करेंगे तो हमें सबसे ज़्यादा क्या सीखना चाहिए कि जो हमें काम करने पर जो उप्योग हो यानि कि जो हमारे काम में आए और दोस्तो मैं किसी इंसीट्यूट की तरह नहीं सिखाने वाला हूँ कि आप इससे यह ह बताने वाला हूँ कि यह किसलिए बनाया गया है आपके लाइफ में इसका क्या यूज है MS Word में दो टोपिक सबसे ज़्यादा में होते हैं पहला तो मैं इसे MS Word ओपन कर रखाए गाइस यहां पे इंसर्ट सबसे ज़्यादा जो होता है कि में टोपिक होता है और उसके बाद हमें दो मंजिल घर बनाना है अब दो मंजिल बना लिया लेकिन हमने नीव जो उसकी नीचे की नीव होती है मैंने उसको ही नहीं सही से बनाया गाइस तो वो तो घर गीर जाएगा गाइस तो सबसे पहले हमें कोई भी काम करते हैं सबसे पहले हमें पेज सेट अप करना होता जैसे identity card हम बना रहे हैं तो उसका size होना चाहिए वरना हमने design तो कर लिया size अब बहुत बड़ा अब उसे छोटा करो फिर edit करते रहो तो काफी time लग जाता तो सबसे पहले क्या होता है कि page को size को सही करना ठीक है इसलिए ही page layout tape बनाया गया है इसमें हम color भी करने वाले हैं और page में हम images को यानि की color जो पीज का जो color होता यानि background color आप कह सकते हो उस background में हम images भी add करके देखेंगे और borders भी add करके देखेंगे बाटर मार्क भी लगा के देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं वैस सब आप से पहले आपका option देख रहा होगा यहां पर थिम्स का option मिल जाता है गाइस थिम्स आप अपने फोन में क्या करते हो कि जब भी आप किसी एप को चलाते हो तो उसमें क्या होदा filter बगेरा मिल जाते हो यानि photo click app की बात कर रहा हूं ठीक है तो उसमें filter बगेरा जो मिलते ह यहां पर आपको office लिखा देख रहा है यानि office में जो हमारा text यूज होता जो colors यहां से मिल जाता है और by default होता है इसके अलावा आपको चाहिए तो यहां से आप select कर सकते हो इसकी practice करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि यह themes है ने apply कर देजिए text आपका वैसा ही हो जाएगा इसके बाद में इन themes को आप change भी कर सकते हो जैसे आपको themes का color कौन सा रखना है यानि आप जो लिखने जा रहे हो उसका टेस्ट का color आप already change कर सकते हो गाइस यह themes है ठीक है basic चीज है आपको यह कोई ज़्यादा काम नहीं आने वाली है ठीक है उसके बाद में next यहां पर मिल इसके बाद में यहां पर काफी सारे अप्लाई कर सकते हैं यह effect जो हम यहां से हम जो गाइस यहां से से लेते हैं इन सेफ पर यह effect जो हमने लाश्ट वाला effect देखा है यह उस पर अपलाई हो जाता है जो हमारा main topic है उसकी तरफ बढ़ते हैं यहां से size से सुरू करने मालों यानि सबसे पहले page का size setup करना सीखेंगे guys तो मैंने open के लिए पहला later मिल जाता है जो कि कभी हम later लिखते हैं तो later के लिए होगा और guys सबसे ज़्यादा हमारे लिए useful option रहता है वो रहता है A4 size guys यहां पर दिख रहा होगा यानि किसी भी printer में जब हम printing निकालते हैं तो ज़्यादा तर हमें अपने भारत में ले लिए या हमारे area में ले लिए हमें A4 size paper ही मिल जाते हैं वैसे आप जिस भी size का paper आप use करते हैं वो यहां से select कर सेते हैं guys और जितना भी आपको A4 small में मिल जाता है आप guys यहां पर more paper setting मिसने जाएंगे यानि more paper sizes में जाएंगे guys यहां पर dialogue उस खुल के आता है जिसका नाम होता पीज setup पीज setup में आप जो है पूरा page का जो guys पीज होता है उसका पूरा setup कर सकते हैं guys तो मैंने 8 को हटाके 9 किया तो guys जैसे मैं यहां पर नीचे click करूँगा और उसके बाद में आप यहां पर देख सकते हैं custom size लिख के आने लगा है क्योंकि custom का मतलब आप खुछ से change कर सकते हो और guys मैं ऐसे preview में भी देख सकता हूं guys ठीक है उसके बाद में आप apply to को अच्छे से समझ लीजिए ठीक है एक बार समझना है बार बार नहीं क्योंकि यह एक बार समझने में ही आ जाएगा guys अब paper size हम क्यों सही करते हैं guys अगर paper size सही नहीं होगा जैसे माल लिया हमारा printer a4 size का है और हमने a5 size का paper यहां पे हमने add कर लिया जब हम उसको print करेंगे क्योंकि हमने a size 5 लिया जो size finally हमारा size बड़ा होने वाला है तो size जब बड़ा होने वाला है तो guys जब हम छोटे में जैसे मालो एक कटोरा बड़ा है मालो एक छोटा छोटा कटोरा है उसमें आप जो बड़ी चीज रखना चाहूंकि कर रख जाएगी नहीं रखेगी मतलब चुकरिया में हा लग से वीडियो बनाऊगा इसकी MS word को इंचेस की जगे सेंटीमेटर में कैसे चेंज करें गाइस तो मैं यहां पर बड़ा च्छोटा साइज यहां पर पेपर का करना हूं आप एक बार प्रिव्यू देख लेजिए और मेरे साथ प्रेटिस करिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए गाइस उसके बाद में गाइस यहां पर प्रिव्यू देख सकते हैं अप अप्लाई टू को अच्छे से समझ लिए आप अप्लाई टू में जाएंगे और नीचे स्ट्रोल डाउन पर जब किलिक करेंगे तो यहां पर ऑप्सन आ रहा है होल्ड डाकुमेंट य लिए तो गैस मैंने यहां पर तेंटें लिए लिख रखां या लिए दस लिए लिख रखा निएंद्स दस यूख रखंघि रक क्योंकि सबिस्य और अब चलते हैं जाने के वो नहीं आ रहा है selected text hold document जब आप hold document पर किलिक करेंगे तो finally हमें पता चल लाएगा कि पूरे जितने भी pages से सब पर apply होगा और selected test करेंगे तो स्रीफ और स्रीफ first page पर apply करेगा यानि कि जो test यानि जिस page पर आपका करसल होगा यानि कि जहां पर आपने text को select कर रखा होगा वो test पर apply हो जाएगा यानि उस page पर वही size apply हो जाएगा जो आप यहां से apply कर रहे हैं तो guys यह size आपको समझ में आ गया होगा I hope मैं अच्छे से जानता हूँ कि आपको समझ में आ गया हो के पर किलिक करेंगे यह apply हो जाएगा उसके बाद में यहां से कर सकते हैं मैं 100 कर रहा हूँ तक आपको अच्छे से दिखाए दे के control प्रेस स्क्रोल बटन घुमाएंगे तो जूम इन जूम आउट कर सकते हैं यह सोटकी होती है मैं स्वर्ड में जूम इन जूम आउट करने की ठीक तो मैं इतना कर रहा हो तक मैं इसको अच्छे से दिखाने के लिए मैं अपने में स्वर्ड के जूम इन थोड़ा कम कर देता हूं इसे मैं इस तरीके से कर लिया आपको मेरे पेपर दिखाए यानि पीज दिखाई दे रहे हूंगे तो और यहां पर सिर्फ इतना ही मतलब है लेकिन गाइस फॉस्ट को यहां सबीदाख़त पे अप्लाई हो रहा है यानि की एक साथ सारी पेईफ पिजस अपलाई पेंपर चाहे सकतlles कि नहीं पर करते है नहीं कि वीडियों के पॉछ्छे करिंद क्यों कैसे तो इसीं सामें सब्सते उम है भाइस बर्कुल आपको बढसे रही और बहुत कि तरफ तो मार्जीन में जब हम जाते हैं गाइस तो यहां पर काफी सारी मार्जीन होते तो मार्जीन है क्या समझ में नहीं मार्जीन क्या ठीक है तो मैं पेज को थोड़ा यहां पर दिखाता हूँ आपको दिखाना चाहूंगा आप जो यहां पर टेस्ट लिखा हुआ तो कि कि देखेंगे एक और फिर चुटा हुआ इहना जो फॉता हुआ तो तैसे हम आरट कहते हैं आप जैसे यह भीच हposन्यान which यह में भीन का ते हैं हुआ क्यों है तो टार्य किसे करें तो की नहीं सिवा। सबसे पहले मार्जिन को समझ लिए मार्जिन में आपको मिलेगा को जितनी मार्जिन रखनी आप रख सकते हैं बॉटम में बॉटम का मतलब होता है नीचे कितनी रखनी राइट मैं कर दिया उसके बाद में बटन पर किलिक करूंगा उससे पहले आपको समझ लीजिए अभी जो हमने बात की थी पोट्रेट और इलेंड इसके पीज को कैसे करेंगे वह इसी उप्सन में सीख जाएंगा उससे पहले आप देख लीजिए यहां पर अप्लाइटू में क्या और जब हम सेक्षन बनाएंगे तो यहां पर एक सेक्षन का उप्सन भी आजाएगा अगर आपको नहीं पता है में सेक्षन कैसे बनाते हैं तो गाइस इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करना है ठीक है उसके बाद में में ओके पर किलिक करता हूं होल्ड डाकुमेंट प मतलब पीज के हर तरफ चारों कोनों में बिल्कुल सट गया है ठीक है तो आगे बढ़ते हैं इसके बाद में फिर से इसी वॉक्स में जाते हैं कस्टम मार्जिंस में जाने के बाद में हमने उपर की तरफ समझ लिया यहां पर पोर्टेल लेंड इसके पर फंडा भी समझान को लेंड इसके प्या पोर्ट्रेट कैसे करें अपने ट्राइ किया होगा तो नहीं हुआ होगा अब आपको अच्छे से मेरे पेजस दिखाई दे रहे होंगे फॉस्ट पीज को घ्यान से देखिए स्लेक्ट करना है और उसके बाद में मार्जिं में जाना है उसका कस्टम मा प्लाइट वी तू में उना है और यहां पर स्लेक्टिक कर दिना क्या स्लेक्टिक कर देना ना रहां अपको और एक हैजद भूमरा एक हैन पर्ट्रव हें हैं और वहां पर्ट्रेट पोर्ट्रेट ओना प्रेज में भी सट हुआ है ऐसा क्यों है चलते हैं फिर से मार्जीन में मार्जीन बहुत ही यूज फूल ऑपसन है जरूर पूरी वीडियो को जरूर अच्छे से देखना घाइस ठीक है कस्टम मार्जीन में जाना है अब भी यहां पर एक ऑप्सन मिला गटर यानि गटर यानि कि उस साइज को छोड़ दिया जाए जहां पर उस गतर देवार तरहल हो और च्छेक है और आपछेंगे कि यहां पर उस प्रेश्ण का फॉजिशन उसक्लिया पोजिक ऑपको अच्छे से पता चल गाए हुए है पर जो हमारी notebook होती है या कोई ऐसी books भी होते हैं जिनमें spring पड़ा होता है ठीक है diary वगेरा भी आपको मिल जाएंगी spring बाले तो टेस्ट ना दबे इसलिए हम गटर पोजिशन को पहले से लगा देते हैं अगर आपने मेरे साथ प्रेटिस की हो तो ध्यान से प्रिव्यू में देखना तो इस तरह पर एक spring ऐसा बना हुआ भी दिखाई देगा आपको ठीक है प्रिव्यू में दिखाई देगा जब आप गटर पोजिशन अपलाई करेंग तो चलिए आगे बढ़ते हैं ठीक है उसके बाद में फिर से थोड़ा पीजिस को बढ़ा कर लेता हूँ यानि कि जूमीन कर लेता हूं और उसके बाद में यहां पर एक उसमीलता है कॉलम्स का यहां पर कॉलम्स में जब आप जाएंगे 123 लेप राइट ठीक है तो चलिए इसके वह समझ ले देगा आप ने इस समय में इस समय में यानि कि जो बुक क्रिक्लों करो सबसे अब ह corr करने वाला हूं अभी कुछ अच्छा नहीं लग रहा है अपने कीवोर्ड में आपको करना जिससे जस्टीफाई हो जाएगा और टेस्ट माना अच्छा लगा गाइस तरीके से लिखा होता है यह तो इस तरीके से आपको डिवाइट कर सकते हैं त्री में करना राइट मोर कॉलम्स में जब जाएंगे गाइस किसी की ऑप्सन को नीच होड़ेंगे पूरी वीडियो देखते हैं अच्छे से अच्छे से समझेंगे इस तरीके से हैं अभी गाइस बन ट त्री फॉर लेफ्ट राइट याई आपको बहीं से मिल गया तैं मैं बढ़ाने को कोशिए क्वाइट होती है यहां पर 14,56,55,10,19ci इस पर आके हमारा जो है अटक गया है 19 से आगे नहीं बढ़ेगा तो गाइस यहां पर फानली 19 कॉलम्स हम बना सकते हैं अब यहां पर उप्सन मिल लाएगा गाइस आपको मैं फानले फानले तो मैं तू कॉलम्स अप्लाई करूंगा लाइन वीटमिन का जाइस नमबर वॉफ कॉलम्स के पास में आप लाइन चाहते हो तब हुखलत विरत के कैगा आप म्लाई हो गई और उसके बाद मुख्षै जाना कॉलम्स वॉइट मारी चूहरे pathway हो दो Cultural तो यहां पर मैं इसे जो है यहां पर कम कर देता हूँ इसको मैंने कर दिया एक तरी पर इंचेस में रखोंगा ठीक है स्पेसिंग क्या 3 इंचेस कर नहीं मुझे spacing कम चाहिए गाइस अभी आपको यहां पर दिखे रहा हुआ कि दोनों equally हो रहे हैं मतलब मैं इधर भी कर रहा हूं तो उधर भी हो रहा है तो गाइस यहां पर equal column width से इसको हटा देना है और यहां से आप देख सकते हैं one two की width भी change कर सकते हैं finally मैं इसको कम करने वाला हूं जिस पर भी apply करना है उस पर apply कर सकते हैं मैंने जब क्लिक क्या तो देख सकते हैं यह वाला जो column है हमारा हो गया यह वाला बढ़ा हो गया बीच में लाइन हो गई और इस पेस भी कम है आसा करता हूं कि आपको column option भी अच्छे से समझ में आ गया होगा ब्रेक रॉप्सनुट के ओधा प्रीक काईस ब्रीक काड़ी में ब्रीक मार दो गाइस तो चलिए स्टार्ट करते हैं पीज पेस ब्रीक शीखा था ठीक है अब यहां पर बहुतीज यहां पर इंडिकेट दी टेक्स फालंग दी कॉलम ब्रेक बिलवी विगें इन दी नैक्स्ट कॉलम ठीक है अगर आप कॉलम में हैं और जब आप इस पर किलिक करेंगे तो टेक्स्ट होगा इस पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के वाद में ब्रेक्स करता हूँ तो यहां पर तेक्स्ट और पर क्लिक करता हूँ तो वहाला डूसरी पे तो यहां पर इस तरीके से ब्रेक काम करता है और उसके बाद में टेश्ट रेपिंग एक कमाल का उप्सन बहुत कमाल का है कि यहां पर इंटर बटन दवा ठीक है अभी यहां पर इंटर बटन करता हूं जो पर टाइप किया है वह जैसे फाइनली गईस में अभी यहां पर अपर पर रखाए अब यह सब आधा देता हूं और में न्यू पेज लेके आपको अच्छे से समझाता हूं गैस यहां पर कंट्रोल एंट करें लिया मैं एक वह लेंड लगा लेता हूं गैस अब अच्छे से समझ लीजिए जैसे टू चैंज दी ऑवरेल लूक यहां पर लिखा हुआ गैस ठीक है इसको मैं बेक करता हूं तो डारेक्टली यहां पर आ जाता है मतलब मिल तो गया लेकिन मैं चाहता हूं कि यह जो टू है वो यहीं पर रहे यानि इस पैराग्राफ में जूड जाए और यह इस पेस खतम हो जाए लेकिन यहां पर ना है लेकिन बेक इस बटन दवाता हूं तो यह बहीं चला जाता है अब गैस ही बहुत काम में आएगा जो आप्सन में पहले बता रहा था तो यहां पर चलते हैं आप ब्रेक्स में ब्रेक्स में जाने के बाद में अभी यहां पर टेस्ट रीटिंग पर करेंगे तो देख सकते हैं फाइनली हमारा नीची आ गया तो इसका यूज यह है अब आसा करता हूं अच्छा समझ में आ मानलो बाउ के बच्चे हैं यहां इस तरीका से माध के बच्चे हैं तो इस तरीके से जोब सैक्सन एड करदेंगे तो इक टीचर शु 않아요 पढ़ाएगा जहिर सी बात है कि अलग-अलग math और बायो पैसे सब्जेक्ट मां की एक जैसे होता है मैं मानता हूं लेकिन math और बायो का teacher अलग-अलग पढ़ाएगा घास ठीक है तो इस तरह कि कर देंगे लेकिन section add करने का फाइदा क्या अभी मैं आपको पूरे अच्छे से समझाने वाल हूं गाइस अच्छे से समझाने होगा अभी सबसे पहले header को add कर लेते हैं तो यह पर header मैं कुछ भी type कर देता हूं मैंने header type कर दिया है यह मत समझना है कि यह टेक्ष नॉर्मल ही नहीं है header है और header का काम क्या होता है कि यह हर जगे अब करके देख सकते हैं मैं ज्यादा करके दिखाऊंगा तो आपका जो है समय बरबाद होगा ठीक है आप करके देखिए तो उसके बाद में जाना है जाने के बाद में आप लाइन ब्रेक्स में जाना है नेक्स्ट सेक्शन ब्रेक्स मालोग मुझे सेक्शन ब्रेक्स कर देना है यहां पर से चली मैं करके दिखा देता हूं जैसे वाइड नोलीज ओफ आइटी लिखा है और इसके आगे मैं लिख है आपको एक सेटिंग कर लेनी सबसे पहले यहाँ पर लिंक डू प्रिविएश का उप्षण आएगा जो उसको आपको इनेवल नहीं करना ठीक है यहां पर यहां पर मैं टाइप कर लेता हूं और यहां पर अगर आ तो आफ कर दीजिए आप और को तो देखेंगे कि उपर यहां थे अगए और नीचे हमारा यहाद रखनाए ठीक है फुरसे समंझ मैं को इसी तरीके से आप प्रेटिस करिए कि tai कुरral के यहां पर ब्रेक्स में होता इस विए दो से चार में section लगाता है और old page होता है एक से तीन पेज तक section लगा देता है यानि बीच के first second पहला दूसरा तीसरा छोड़तेगा तीसरे page पर जाके section लगा देगा और जो even page होता है दूसरे और चार छोड़के यानि दो तीन चार छोड़के चौथे नंबर पर पहुंचेगा तो section लगा ठीक कांटी न्यूज का मतलब समली यह बहुत कामका है अभी यहां पर चलते हैं जैसे मालूम मैं यहां पर लाइन नंबर देना चाहूंगा और अगला option न्यूज हमारा पीज तो इससे क्या होगा कि अगले पेश से नये स्टार्ट होजिए के लिए आपको चिल्क करना है पूरे सबी पेजेसं को और जिस पेट यहानि कि पहले से एक दो थीन चार दूसरे से एक दो तीन चार उसके बाद में आपनें कांटीन इसका मतलब क्या होँआएगा यह 37 जो आपने उपर से स्टेजा शुरू किया वो नीचे तक पीजस तक रहेगा उसके बाद में री स्टार्ट यह श्यक्सन पर फर्क देखो पड़ गया एक तो यहां पर एक से सुरूब क्यूंकि हमने यहां पर लगा दिया था आब यहां से आकर सेक्षन नहीं लगाए तो य इस तरीके से continuous आभी breaks मा है कि यहां पर हमने किया किया टेस्ट रेपिंग किया था बैसे continuous भी यह जैसे किलिक करेंगे तो इस तरीके से हो जाएगा लेकिन यहां पर section लगया जिसके कराण एक दो चिंचार गिंती सुरू हो चुकी है मैं जूम करके दिखा दूँ आपको देख ठीक है और उसके बाद मैं भी देख सकते हैं अब यहां पर अगला option जो हमारा आने वाला हाइपनेशन यह क्या चीज़ है हाइपनेशन आइटूमेटिक लगाएंगे मैनुल भी लगाएंगे हर तरीके से सीखने वाले तो हाइपनेशन का मतलब समलें जो वर्ट से इधर ल लेकिन अधा उधर होगा अधर हो अधर हो आटोमेटिक पे जब मैंने क्लिक किया तो यहां पर कोई वर्ट मुझे अभी मिले ही नहीं है तो मैं कंट्रूल यह से पूरा स्लेक्ट कर लेता हूं और उसके बाद में कई सारे वर्ट से देखने को मिल जाएंगे तो मैंने यहा यहां पर देखता रहा हूं कोई वर्ड सुनी मिले इसके लिए मैंने यहां पर जो जस्टिफाइब कर लेते हैं कंट्रूल यह जस्टिफाइब करने के बाद में फिर से मैं हाइपिनेशन में आता हूं और आटोमेटिक नहीं लग रहा है मैनुवल मैनुवल पर यहां पर द्यान से देखते हैं कि अपलाई हुआ है कहीं पर नहीं तो गईस अगर वर्ड साब की इस तरिके से इस तरीके से से मने पताया तो जरूर अपलाई कोगा ठीक है इसकी आपको टेंसल लेने की जरूर नहीं है ठीक है अब समझ जाएंगे अच्छे से आप चलते is बाटर मा किसी का लोगों मिले लुए को किल्क करना है आप कुछ बनाना वह बता दूए यहां पर दो पर को क्लिक कर देना अभी हमारा फाइली वाटर मार्क अपला है क्या रहा है नीचे तो अब यह कुछ अन्फ प्रोफेशनल लग रहा है यह यहां पर देख सकते हैं यह वाला फॉर्मेट लेजिए इस तरीके से लिए मस्त लग रहा है डूनौट कॉपी ठीक है इस तरीके से आप इसमें कर क्या क्या सकते हैं गाई इस बाटर मार्क हमने आड करना तो सीख लिया ल करें घर्ट करेंगे यहां से किसी भी फिक्टर को यहां से स्लेक्ट कर लीना है और इंसर्ट पर करेंगे और यहां पर जैसे हैं प्लाई हो जाई अप इसकेल कैसे रखने आटो तो जो मुझे 100% करूंगा तब भी इस तरीके से आजाएगी ठीक है इस तरीके से मतलब पूरे पेज में दिखाई देगी आपको दिख रही होगी बहुत हलकी आ रही होगी अभी अब जब इसका बॉस आउट हटाएंगे अभी बॉस आउट का मतलब होता है डार्क दिखाईगी जरूर सफल होंगे जरूर सफल होंगे अगर आप महिनत करते हैं तो ठीक है लिए बडर मार्क करेंगे बटर मार्क रिमूब हो जाएगा पेजबोडर मेन हों जाना है अब है आपने नन है कुछ नहीं बॉक्स टाइप करनेना चाहते हूं आ बोक्स पे किलिक करिये सेड़ो सब्सक्राइब करें और यहां पर यहां पर आते हैं और यहां पर आते हैं और कस्टम में जाने के वाद सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें यहां फ्लाल लगा थे नहीं में टीक करना पड़ें के ने मूझे कर सकते हैं मतलब परह प्ले हो उसकी बाइर की मुटाय की अदक I already said 8 I do not make myself similar then not my art day to wonder to черizer और 7 और 8 पके और 8 दे मैं कर लंदितो हैं और 8 और 7 आजए दे मैं और बॉर्डर नहीं चाहिए आपको तो यहां से आप बॉर्डर को हटा भी सकते हैं कैसे यहां पर क्लिक करिए और फाइल नहीं हट गया और उसके बाद में पर इंडेंट और इस्पीशिंग कोई जादा यूजफुल नहीं है आपको यह मैंने होम टेम में पहले से ही सिखा करेंगे तो यह मैंने पहली बता दिया तो द THE डृब्ड पर लिनकर डिश्क्रेप्शन में दिया हुआ ठीक डिक और राइट आपको जटना रखना उतना रख सकते हैं हरा में कुछ करके दिखा देता हूं यहाँ पर समझ में तो यहां पर यह बॉक्स जैसा है यह हटता है तो यह वीडियो देखनी जरूरा नहीं मैं इसी में कवर कर देता हूं तो इस तरीके से इधर वाला देखेंगे तो इह फाला ठीक है तो यह होता है इंडेंट गाइस ठीक है आप इस पेसिंग कितनी अखने आप वह भी सब्सक्राइब कर देख सकते हैं अभी यहां पर मेरे सारे ओप्सन से डिसीवल हो चुक है इस इधर वाले सारे ओप्सन डिसे पोजिशन क्या रखनी है सारे ओप्सन डिसीवल है इंदर ब्रिंग टू सेंट टू बेक टेस्ट रिपिंग आया पर एलाइन ग्रूप करता हूं यहां पर पिक्चर में घया अभी चोह एंड कर ल्यता हूं फिर से कंट्रोल एंड एक न्यूप पीज लियाउट में अभी यह सारे आप्सट्विशन हैं यारेंच में सारे ऑप्सट्वर कर दिया हूं क्यूंकि मैंने इंसर्ट वीडियो बनाई ती उसमें मैंने cover करते हो उस मुझ्य का लिक्स marathon में दिया होका लेकिन इसी वीडियो मेंétat év यहां से एक यहां पर गया हूँ मैंने इए फिक्टर इंसर्ट कर लिए इस पर यह बीडियो बनी हुक रखिर जैसे बीडियो के देखिए यहां पर देखो पोजिशन ऑप्सन भी नेवल हो गया तो गाइस यही है अभी में टेक्स टेलिफून का यह भी नेवल हो जाएगा ठीक है तो अभी मैं फाइनली इसको हटाना चाहता हूं और हट जाए प्रिक्चर का साइज हमेंसा इस पॉइंट से सही करिए अभी मैं इसको खींच रहा हूं तो इसके लिए टेस्ट रेपिंग में जाना है और आपको स्कॉर पर किलिक कर देने गाइस जैसे आप स्कॉर पर किलिक करेंगे इस तरीके से आप हटा आ सकते हैं चलिए आप बारी आती है कुछ नया करने की टेक्ष्ट ले लेते हैं लगा लिया और फिर से मैंने एक नया टेक्ष्ट यहां पर ले लिया अभी आप स्कॉर दिया इसके कारण हम इमेज को कहीं पर ले जा रहा है उसका टेक्स रहा है आपने अख्वार हों में देख्यों कि पिक्चर लगी होती है तो गाइस यह खासकर यह अख्वार सब्सक्राइब कर सकते हुगा अभी फाइली में एक ही टेश्ट रेपिंग से यह सारे उप्सन रोटेट चोड़के और एलाइन चोड़के बांकि कि सारे उप्सन में कवर कर दो ठीक है यहां पर इसकोर पर किलिक करेंगे तो मैंने फाइली आपके पिक्चर हटने लगे कि पिक्चर के ऊपर टेक्ट आजाएगा पिक्चर हमारी पीछे चली जाएगी इन फरंट आपट टेक्स पीछे पिक्चर बाहर यह यहां पर देख सके तरहों इस तरीके साप्सन आता यहां पर और से भाई चीज़े जो ऊपर थी इसके बाद में जो आने वाला है इडिट रेंटसी सबसेर्य प्रस्ता फ़ल शीड़ना क्रेंगे तो इस तरीके से से को बाख सबसरे में नहीं चीज से बिद्ग करें अगर वीडियों तो बताना और अगले तोप्पिक पे आपको किस चैए बीडियो अच्छी लग रही है या किस टोपिक पे आपको वीडियो कमेंट करके मुझे जरूर बता ना घाई कर रहे सारे उपिसमे बता दिया जाएंगे तो यहां लैप sinners तो इस तरीके से मैं प्रेटिट पॉइंट को हटा देता हूं और फाइलिय मैं पिक्चर को स्लेक्ट करने के बाद में आप इसको आप इस तरीके से आप कर सकते हैं वह ने आपको बता दिये फीटू पिक्चर को साइं सेट कर सकते हैं जिनके आप और इस ये पीशें करना होई किसी में कैसे पता जाल Robin निंग की से ही पता चंता यह पिक्चर सेट करने के लिए ही ग्रीड लाइन से बनाई गई हैं और उसके बाद में आपको पिक्चर किती ही रोटेट करनी है वह आप पिक्चर यहां पर रोटेट कर सकते हैं जैसे आप आप अपने मोवाइल में करते हैं ठीक हो और जेंटल बगएर आपके किलिक करके देखिए आपको बता चल जाए गाइस तो यह थी आज की वीडियो बहुत ही उजपूल थी गाइस कैसी लेगी कमेंट करके जरूर बताना नेक्स्ट वीडियो किस पर चाहिए वो भी कमेंट कर के जरूर बताना धन्यवाद गाइस अपना ख्याल लखी है और पढ़ते रही है ठीक है कुछ ना कुछ नया सीखते रही है ठीक है तो चलते हैं फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो जब तक के लिए जय हैं